नवस्कार दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहे थे रशायन विज्ञान से सम्मंदित उच महत्पूर्ण क्वेस्चन्स और उनके आंसर्स तो अभी थे हम लोग 200 क्वेस्चन्स खतम कर चुके हैं दोसों एक से हमें बात करनी थी दोसों एक बात क्वेस्चन है ओजोन परत मुखता कहां अवस्तित रहती है तो आपको बता देना है इस्टे टू स्फियर सी ओप्सन सही होगा क्या होगा सी ओप्सन सही होगा बात करते हैं दूसरे कुष्चन के बारे में ग्रीन हाउस गैसों के ओतसरजन में किस देश का सरवाधी के उदान है तो आपको याद रखना है सही तुराज अमेरिका किया याद रखना है सही तुराज अमेरिका ये option सही होगा बात करते हैं तीसरे question कठोर जल से calcium और magnesium निकालने की पिक्रिया को क्या कहते हैं कठोर जल से calcium और magnesium को निकालने की पिक्रिया को क्या कहते हैं तो याद रखना Fulturation B option सही है बात करते हैं चौत्रे question निमलेकित में से किस एक को exchanger gas भी कहते हैं निमलेकित में से किस एक को exchanger gas भी कहते हैं तो यह है आपकी genome D option सही होगा बात करते हैं 5 गे question बायू में कौन सी novel gas नहीं है बायू में कौन सी novel gas नहीं है तो यह आपकी redon organ है helium होगी neon होगी लेकिन redon नहीं होगी तो पांच भी में आपका C question है चटवा क्या है एक बिद्धुद बल्प की जीवन को बढ़ाने के लिए सामाननता उसे किस से भरा जाता है तो याद रखने हैं आपको organ से क्या है चटवेगा B option बात करते हैं सामाने को बिद्धुद बल्प में फ्रेयोक्त गैस कौन सी है अक्रिये गैस C option शही होगा क्या होगा C option शही होगा बात करते हैं आठमी कुश्चन की मौसम बिद्ध्यान सम्बंदी तेक्षन के लिए निमलिकित में से किसको गुबारों उसमें बहरने में उप्योग में लाया जाता है तो यह है आपका helium यह option सही है बात करते हैं नौवे कुश्चन की अक्रिये गैसों की खोज करने का स्तुरे किसे प्राप्त है तो यह है रैम जी नौवे में आपका a option सही है बात करते हैं दस भी कुश्चन की वो परपटी में सबसे कम मात्रा में पाया जाने बाला तत्त कौन सही है तो याद रखने a टे टीन a option सही होगा क्या हुआ बात करते हैं लोग 11 कुश्चन की क्या है 11 कुश्चन आपका कांच पर लिखने के लिए किस समलका प्रियोग किया जाता है कांच पर लिखने के लिए किस समलका प्रियोग किया जाता है तो यह आपका hydrogen fluoride क्या है hydrogen fluoride बात करते हैं बारवी कुश्चन की माना और आमासे में पाया जाने बाला अमल है तो याद रखना है आपको Scl C option सही है बात करते हैं तेरे भी कुश्चन की hydro-kloric अमल का अननाम क्या है hydro-kloric अमल का अननाम है muritic अमल P option सही हुआ बात करते हैं 14 भी कुश्चन की Yvyanum के टायरों में भरने में निमनिम gas का प्योग किया जाता है तो यह आपकी helium क्या है helium बात करते हैं 15 भी कुश्चन की सामानिता निमन में किसे भविस्चा इनन कहा जाता है तो यह आपकी hydrogen बात करते हैं 16 कुश्चन की सामानिक किस्म का कोईला है विट्टू मीनस क्या है एए ओप्षन सही होगा कुश्चन है सत्रे खाना पकाने के तेल को किस फिक्रिया द्वारा वनस्पतिगी में परिवर्दिक किया जा सकता है तो यह आपका हाइड्रोजनिकर सी ओप्षन सही होगा बात करते हैं अठारवे कुश्चन के भारी जल एक पकार का है भारी जल एक पकार का मंदक है क्या होगा ए ओप्षन सही होगा इसमें ठीक है उन्नीस कुश्चन सभी जैव योगकों का अनिवार मूल तक्त क्या है तो याद रखना है कारवन क्या है कारवन होगा बीच वा कुश्चन पैंसिल का लेड है पैंसिल का लेड है ग्रेपाइड का क्या होगा ची ओप्षन बात करेंगे हम लोग 21 वा कुश्चन ऑक्सीजन की कोस्ट किस ने की थी पिश्ट लेने सी ओप्षन सही होगा कुश्चन है हमारा 22 वा नेमने में से किस एक काईनल मान अधिक्तम होता है हाइड्रोजन का 22 का बी ओप्षन है कुश्चन है हमारा 23 जिस नियुनतम ताप पर कोई पदार चलना सुरू करता है उसे उस पदार को कहते हैं क्या कहते हैं जोलन पदार जोलन ताप 23 में आपका ए होगा कुश्चन है 24 सुसन किस फ़िकार की दहन के रिया है यह आपकी मन्द दहन के रिया है 24 में A होगा क्या होगा A option सही होगा मन्द दहन बात करते हैं 25 में कुश्चन बुहरा कोईला की नाम से जाना जाता है लेग नाइट 25 में A होगा Question 26 निमलिकित में से कौन जीवास्प इनन नहीं है तो याद रखना nitrogion नहीं है Koila है आपका, petroleum है जल गई से तो आपको क्या जाद रखना है इसमें निमलिकित में से कौन जीवास्प इनन नही है, नाइट्रजन नहीं है Question 27 निम्ले कितमें किसे कौन इनन तत्थ नहीं है रैडियम है थोरियम है हीलियम नहीं है यूरेनियम भी है तो 27 में आपका C होगा कुष्यन है 28 निम्ले कितमें से किस इनन से बातावर्ण में नियूंतम फिदूसन फैलता है 28 में आपका हाइड्रोजन होगा यह ओप्सन सही होगा वात करते हैं लोग 29 वे कुष्यन की फैटोल से लगने वाली आप के लिए किस विकार के अगनी सामा कप्रियों किया जाता है तो आपको या C ओप्सन सही होगा बात करते हैं तीसवे कुष्यन की वायू से हलकी गैस है वायू से हलकी गैस है अमोनिया डी ओप्सन सही है कुष्यन 31 गैस यह समीकन पीवी बराबर एनार्टी में आर क्या सुचित करता है तो याद रुखना एक मॉल गैस को बी ओप्सन सही है कुश्यन है मारा 32 निमलिकेत में से कौन सा नियम गैसों से सम्बंदित नहीं है निमलिकेत में से कौन सा नियम गैसों से सम्बंदित नहीं है तो आपको याद रखना है थराडे का नियम नहीं है वाइल का नियम गैसों से है चाल्स का नियम गैसों से सम्मंदित है ये लोसाथ का नियम गैसों से सम्मंदित है लेकिन फिराडी का नियम गैसों से सम्मंदित नहीं है दो 32 में आपका ए होगा 33 बिन बिन नियत तापों पर गेसों के आयतन दाब आचरन को दरसाने के लिए आरे के चक्रे का क्या कहलाती है तो याद रखिए आईसो थर्मल्स 33 में आपका ये होगा क्या होगा ये ओप्सन सही होगा बात करते हैं 34 वे कुशन जी आदरस गेस की उज़ा नेर पर करती है मौलकी संख्या का बी ओप्सन सही है कुशन है हमारा 35 तामान इवं दवाव की समान इस्तितियों के अंतरगत सभी गेसों की समान आयतन में अड़वों की सम क्या समान होती है ये नियम क्या कहलाता है ये कहलाता है आभू ग्रादो नियम 35 में आपका C होगा 35 में क्या होगा C ओप्सन सही कुशन है हमारा 36 उत्पेरक की कोज किस ने की थी उत्पेरक की कोज आपकी वरजी लियस ने की थी C ओप्सन रही होगा कुशन है हमारा 37 तत्त्यों का सबसे पहला वरगी करण किस ने किया था तत्त्यों का सबसे पहला वरगी करण आपका डुबे रेनर ने किया था C option सही होगा कुश्यन है मारा 38 तक्तियों की बरगी केंड से सम्मदित तुरक के नियम का पिति पादन किस ने किया तो यह किया था आपका डुबे रेनर ने ठीवे B option सही होगा कुश्यन है आपका 49 तक्तियों की बरगी केंड से सम्मदित अश्टक नियम का पिति बादन किस न किया था तुर्याद रुपना New Lenders B option सही होगा कुश्यन है हमारा 40 किस बिज्ञानेक ने सरफित हम आवसाणी का निर्माड किया था Mandelik Mandelik क्या होगा C option सही होगा बात करते हैं 41 कुश्यन जी चाकू से काटी जा सकने वाली धातू कौन से है चाकू से काटी जा सकने वाली धातू आपकी सोडियम है क्या है सोडियम है A option सही हुआ है सोरी C option सही हुआ सोडियम बात करते हैं हम लोग 42 कुश्यन साधारन नमक है साधारन नमक है तो आपको याद रगना है सोडियम किलो राइड B option सही हुआ है पुश्यन है हमारा 43 डबल रोटी बनाने में प्रेयोक्त किये जाने वाली है बेकिंग फाउडर क्या होता है तो आपको याद रखना है सोडियम बाई कार्गोनेट 43 में C होगा बात करते हैं 44 नमलेड लावणों में से सागरी जल की लबड़ता में किसका अधिक्ता में उधान है केल्चियम किलो राइड का सही आप्शन सही है बात करते हैं 45 कुशन के फोटोग्राफी में इस्थाई कर कि रूम में प्युक्त होने वाला रसायन है केल्चियम किलो राइड क्या है केल्चियम किलो राइड बात करते हैं फोटोग्राफी में इस्थाई करके रूम में प्युक्त होने वाला रसायन क्या है तो यह आपका सोडियम थायो सल्पेट होगा क्या होगा सोडियम थायो सल्पेट बी ओप्सन सही हो याद रुखिये फिरसे मैं बोल देता हूँ अगर किसी कुश्चन का आंसर मुझसे गल्दत हो जाता है या दोके से गल्दती हो जाती है उसका सही आंसर किर्फिया करके कमेंट बोक्स में लिख दिया करिए जैसे दूसरे को भी मदद हो सके इतना तो कर सकते हो कौन सी धातु अपने ही ऑक्साइड से रक्चित होता है यह आपका ऐलूमेनियम 46 में यह है कुश्चन है मारा 47 रोकेट को चलाने में प्रयोक्ती इनन कहलाता है रोकेट को चलाने में प्रयोक्ती इनन होता है प्रोडदक प्रोडदक बी ओप्सन सही होगा कुश्चन ने अड़तारिस नेम लिखित में से कौन सा ही ने नियुंतम पर्यावर्णिये पिदूसन उत्वर्ण करता है हाइडरोजन सी ओप्सन सही है बात करते हैं 49 कोशन की गेस एजनसियों द्वारा सिलेंडरों में भरकर दी जाने वाली कुकिंग गेस है दिरब बात करते हैं 50 कोशन की दातू की प्रक्किती कैसी होती है विद्धु धनात्मत 50 में आपका C होगा बात करते हैं लोग इंक्यावन कुश्चन की क्या है इंक्यावन कुश्चन इन में से कौन ठोस नहीं है इन में से कौन ठोस नहीं है तो पारद आपका ठोस नहीं है इंक्यावन में आपका B होगा, बात करते हैं बावन कुश्चन की, कुश्चन है बावन हमारा, ऐलूमिनियम का प्रमुक S कौन सा है, ऐलूमिनियम का प्रमुक S आपका बॉकसाइड है, क्या है बी ओप्षन सही है क्योछन है तरेपन निमलिकिट में से कौन सी मस्ज दातु नहीं है तो आज याद रखना है आपको ताम बाद क्योछन है बारा चम्त निम्लिकित धातुओं में से सरवादे खीन चालक कौन सा है तो याद रफना स्थी सा क्या होगा स्थी ओप्सन सही होगा कुश्यन है मारा पचपन निम्लिकित में सबसे भारी धातु कौन है निम्लिकित में से सबसे भारी धातु कौन सी है आकिर तो ये भी आपकी यूरेनियम है D option शही हो बात करते हैं 56 question D निमलिकेत में से कौन सेमेंट का मुख संगर्टक है तो ये हैं आपका चूना पत्थब C option शही है Question है मारा संतावन मानो निर्मित तत्थ की पहचान कीजिए मानो निर्मित तत्थ की पहचान करना है इसमें आपका केली फोर्डनियम B option सही है Question है मारा अंठावन फ्रक्किती में सुतन तवस्था में भी पाये जाता है सोना तावा चादी इस सभी होगा इसमें क्या होगा अंठावन में D Question है मारा 69 निर्मित में से किस दादू का गल्लान इतना कम होता है कि वह हाथ में ही पेगल जाती है तो यह आपकी गैलियम A option सही होगा Question है 60 Sodium Bicarbonate का वाडिजिक नाम है Baking soda क्या होगा? C option सही होगा Question है मारा 61 जो लवड अमली है Hydrogen परमाडू या Hydroxyl आयान से मुक्त रहते हैं कहलाते हैं क्या कहलाते हैं? सामान लवड A option सही होगा बात करते हैं 62 Question की Hydrogen सभी अमलों का एक आवस्यक अब अब है या सरपतम किस ने कहा था? तो याद रखना Davy ने C option रही होगा बात करते हैं हम लोग 63 Question की भस्मों का स्वाद होता है भस्मों का स्वाद खट्टा होता है बात करते हैं 64 Question नीले लेटमस पत्त को लाल कर देता है आपका अमल 64 में आपका C होगा बात करते हैं 65 वे Question भी आधुनिक आवर्थ नियम के पिवर्थक हैं आधुनिक आवर्थ नियम के पिवर्थक हैं आपके Mostly क्या होगा पित्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला धातु तक थे ओक्सीजन पित्वी आवर्थ का अंतिम सदस होता है एक निस्क्रिय गैस सी ओप्सन सही है बात करते हैं लोग 59 कुशन की फित्वी आवर्थ का पिथम सदस होता है एक चार धातु बात करते हैं 70 वे Question गी चूना पत्थर का रसाइनिक नाम है दी ओप्सन रही होगा बात करते हैं लोग 61 कुशन की क्या है मौती मुक्रोब से बना होता है केल्सियम कार्वोनेट का केल्सियम कार्वोनेट का बात करते हैं 72 कुशन कि ताप जिपसम क्या होता है तो याद रखना चूना कि ताप जिपसम क्या है चूना कुश्ण है हमारा तेहत्तर निम्लेकित में से कौन सी धातू जल के साथ अभी किरिया करके ऑक्सीजन पैदा नहीं करती है तो यह आपकी कैडमियम यह ओप्सन सही है कुश्ण है हमारा चूहत्तर रसाइनिक दिरिष्टी से सिंदूर है जिसमे होगा मर्कियूरिक सल्फाइड यह ओप्सन सही होगा कुश्ण है 75 ओडियो और वीडियो टेप पर कौन सा रसाइनिक दिरिष्ट का लेप रहता है तो यह याद रखना है आईरन ओक्साइड का यह ओप्सन सही होगा बात करते हैं हम लोग 76 कुश्ण जर्मन सिल्बर मेंनेबलिकित में से कौन सा नहीं होता है सिल्बर नहीं होता है ठीव है कुश्ण नमर 76 में आपका सी होगा बात करते हैं हम लोग 77 कुश्ण इस टील में कारवन का इस टील में कारवन का इतीसत होता है 0.1 से 1.5 तब इतीसतर ठीव है क्या होगा 77 में ए होगा कुश्ण है 78 निमलिकित में से कौन सा कौन सबसे अधिक मात्रा में समुद्ध में पाया जाता है मसोडियम डी ओप्तन रही होगा कुश्ण है 89 यूरेनियम के रेडियो एक्टिव विद्धुतन के फाल्सवरूप अंतता क्या बनता है तो याद रखना C साब B-Option सही होगा कुश्ण है 80 निमलिकित में सर्वोत्तम उसमा सुचालक है पारत डी ओप्तन अस्थी में सही होगा कुश्ण है 80 काच को गहरा निला रंग किस से मिलता है काच को गहरा नीला रंग कोबाल्ट ओक्साइड से मिलता है 81 में आपका A होगा बात करते हैं लोग 82 कुशन 140 बाहन निर्वातक का सरवादिक आविसालू दातू पिदू सक है LED A option सही होगा कुशन 83 84 पीतल में कौन सी दातूएं होती है पीतल में अपकी तामा और जस्ता होती है बात करते हैं 84 बेकुशन फिलाश्टर ओप पैरिस का रसानिक रूप रसानिक रूप से है केल्सियम सलफेट B option सही हो कुशन है हमारा 85 मायव गिलोबिन में कौन सी दातूएं होती है लोहा B option सही है कुशन है हमारा 86 आतिस बाजी में हरा रन किसकी उपस्तिती के कारण होता है तो यह आपका बेरियम C option सही होगा कुशन है हमारा 87 प्याज लैस्वन में गंद किस तत्ति की उपस्तिती के कारण होता है पोटेसियम 87 में आपका B होगा बात करते हैं 88 वे कुशन भारत में पिचुर मात्रा में उपलब नापकी है इधन है थोरियम कुशन है 89 निमलिकित मेंसे कौन सा ही यसद पुस्त कहलाता है तो यह है आपका जिंक उकसाड 89 में आपका A होगा कुशन है हमारा 90 निमलिकित मेंसे किस एक में रज़त नहीं होता है तो जर्मन सिल्वर में नहीं होता है 90 में आपका A होगा कुश्चन है हमारा 91 मडिक और नीलम रसानिक रूप से कैसे जाने जाते है एलूमिनियम ओपसाइड 91 में आपका C होगा कुश्चन है हमारा 22 फिटकरी गंदले पानी को किस पिकडिया द्वारा सख्च करती है तो याद रखना इसकंद द्वारा 52 कुश्चन में C होगा कुश्चन है हमारा 93 सुच के सैल में विधुर्वक्खा कार करता है मैगनीज डाइ ओकसाइड C ओक्सन सही हो कुश्चन है 94 हेलो जन में सरवादी कभी करिया है फिलोरीन क्या है फिलोरीन है कुश्चन है मारा 95 निमलिखीत मैं से कौन सामाने ताप पर ठो सबस्ता में पाया जाता है यह आपका आयोडीन यह ओप्सन रही है कुश्चन है मारा 96 हेलियम को छोड़कर अन्न सभी अक्रिय अगयसों की बाहे कक्चा में कितने इलेक्टोन होती है तो यह आद रखना है आठ इलेक्टोन होती है 96 में आपका बी होगा बात करते हैं 97 कुश्चन की इस फटेक निमलिखीत मैं से किसका केस्टलिय रोप है तो यह आपका सिलिका का डी ओप्सन सही होगा कुश्चन है 58 वे तत जिसका परमाणू किरमांग तता परमाणू बाहर दोनों एक समान होता है यह आपका हाइट्रोजन कुश्चन है 99 हीरे का जवाहरा की रोप में उपयोग उसके किस गोण पर निर्भर करता है तो यह आद रखना आपको बारत नांग यह ओप्सन सही है कुश्चन है हमारा 300 बार भारी जल का 8 बार है 20 भारी जल का 8 बार 20 है तो चलिए यह थे आपके 300 तक कुश्चन्स हम लोगों में बात कर लिए 301 से हम लोग आंगे बात करेंगे